नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से connect anywhere any time any place में। उम्मीद करता हूँ अभी तक के जो मेरे पुराने व्यूवर्स हैं उनको वीडियो सारी अच्छी लगती हैं, बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हैं हम लोग, और साथ ही साथ जो प्रॉब्लम्स हैं उनसे रिलेटेड भी बात करेंगे। मगर जो मेन प्रॉब्लम यहाँ पर देखने को मिली वो printer में सबसे ज़्यादा अगर कमेंट अगर मेरे चैनल पे आ रहे हैं printer को लेके आ रहे हैं, प्रिंट आउट को बीच में रोकना है या फिर Printer शो ही नहीं हो रहा है, ड्राइवर नहीं आ रहे हैं, printer से रिलेटेड तमाम प्रॉब्लम, जिससे कई लोगों ने मेरा कांटेक्ट भी किया, उनकी प्रॉब्लम्स भी सॉल्व हुई हैं ऐसे तो। वेरी नाइस कमेंट और बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स के लिए थैंक यू सो मच आपका, जो आप चैनल पर आते हो, सपोर्ट करते हो, देखते हो वीडियोस, अपनी प्रॉब्लम्स तो सॉल्व करते हैं, साथ ही साथ हमारा जो प्यार है, जो व्यूज़ हैं वो भी आप भरपूर हमें दे रहे हैं। मगर इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है। सैयद टीम जी, printer खो गया है तो इसमें मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता भाई, आपको printer अपना ढूंढना पड़ेगा, सीधी सी बात है, ठीक है। तो प्रॉब्लम्स की बात करें फ्रेंड्स यहाँ पर, तो ये देखिए तमाम प्रकार के प्रॉब्लम है। नहीं मिला है सीडी, तो सीडी ड्राइवर्स का होता है। ड्राइवर्स के लिए मैंने स्पेशली तीन वीडियो में बोल चुका हूँ, लगातार मैं अपनी वीडियोस में बोलता हूँ कि अगर आपका ड्राइवर शो नहीं हो रहा है तो आप उसको Google से डाउनलोड करो, Google से नहीं हो रहा है तो आप कंटेक्ट करो triple eight double nine eight double nine double four पर, ठीक है। और अब चलते हैं अपने प्रॉब्लम की तरफ। पूरा वीडियो देख लीजिएगा। फर्स्टली आज मैं आपको बात करूंगा Printer शो नहीं होता है, कई बार printer के ड्राइवर भी इंस्टॉल हो जाते हैं फिर भी Printer शो नहीं होता, तो ये स्पूलर्स वगैरह की प्रॉब्लम हो सकती है। सो सबसे पहले आपको printer अटैच कर लेना है लैपटॉप या पीसी के साथ में, और उसके बाद में आपको माई कंप्यूटर में मैनेज पे करना है क्लिक। तो जैसे ही आप मैनेज के बटन पे क्लिक करोगे थोड़ा सा टाइम कंज्यूम होगा, तब तक मैं आपको बता दूं कि तब तक छोटी सी रिक्वेस्ट कि वीडियो के नीचे, चलिए ओपन ही हो गया, वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन होगा, उस पर क्लिक जरूर कर लेना ताकि मेरी आने वाली जो वीडियो है उसका मैसेज आपको मिल जाए, उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो जैसे ही मैनेज पे क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार से ये विंडो ओपन हो जाएगा आपके सामने। विंडो ओपन होने के बाद आप सर्विस पे क्लिक कीजिए, सर्विस एंड एप्लीकेशन पे, और उसके बाद यहाँ पर ये जो सर्विस है इस पर भी डबल क्लिक करना है आपको। डबल क्लिक करेंगे तो बहुत सारी लंबी लाइन ओपन हो जाएगी, काफ़ी सारे यहाँ पर सर्विसेज की। आपको नीचे लेके आना है पी पे, ये देखिए ए बी सी डी के अकॉर्डिंग है ये सारे के सारे, तो हम चलेंगे यहाँ पर पी पे, तो पैरेलल कंट्रोल्स वगैरह पे। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा print spooler, load files automatic है अभी ये, तो इस पर आपको डबल क्लिक करना है, इसको ऑटोमेटिक ही रखना है क्योंकि मेरा पीसी है तो मैं तो ऑटोमेटिक रखूँगा ही, मगर अगर आपका ऑटोमेटिक ना हो तो आप इसको ऑटोमेटिक कर लीजिए। मैनुअल हो, डिसेबल हो, कोई भी ऑप्शन हो, डिले स्टार्ट भी नहीं करना है, ऑटोमेटिक पे क्लिक करना है और स्टॉप नहीं करना है।
ऑटोमेटिक क्लिक करने के बाद स्टार्ट पे क्लिक करना है। स्टार्ट पे क्लिक करोगे तो कुछ इस प्रकार से टाइम लेगा, उसके बाद अप्लाई कर दो इसको, हल्का सा टाइम कंज्यूम होने के बाद ओके कर दो। अब जो है वो आपका printer जो है, आप कंट्रोल पैनल में जाके देखो। कंट्रोल पैनल में ये जो ऑप्शन है इसको कैटेगरी वाइज कर लेना है। कई बार क्या होता है, ऐसे होते हैं ऑप्शन, हम सोचते हैं यार अलग से है, बहुत सारे इससे रिलेटेड भी कमेंट आ चुके हैं। तो लार्ज आइकन को हटा के कैटेगरी कर लीजिए। इस प्रकार से जब आपका पोर्टल व्यू होगा तो आपको व्यू डिवाइस एंड printer में जाना है। व्यू डिवाइस एंड printer में जैसे ही आप क्लिक करेंगे हल्का सा टाइम कंज्यूम होगा। अगर आपके पीसी की स्पीड काफ़ी अच्छी है तो टाइम कंज्यूमिंग नहीं होगा। तो हालांकि यहाँ पर स्पष्टली दिख रहा है कि पीसी मेरा स्लो हो चुका है, काफ़ी सारे Technical रीज़न है उसके पीछे, क्योंकि बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स मैं यहाँ पर यूज़ करता रहता हूँ अलग-अलग प्रकार के एडिटिंग वगैरह के। दोस्तों प्रॉब्लम हो तो दो सॉल्यूशन है मेरे पास। एक तो मेरा नंबर है, उस पर कंटेक्ट कर लीजिए, जो कि मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा। दूसरा ऑप्शन है कि आप अपने प्रॉब्लम का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, एक फ़ोटो ले लीजिए और उसको जीमेल कर लीजिए। जीमेल कर दीजिए, जीमेल का एड्रेस भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने की 101% कोशिश करूँगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर printer एंड फैक्सेस है, यहाँ पर आपका printer शो हो जाएगा। जो भी आपका printer होगा वो आपका printer स्पूलर पे ऑटोमेटिक करने के बाद में अगर आपके ड्राइवर इंस्टॉल्ड हैं तो वो यहाँ पर शो हो जाएगा और इस प्रकार का राइट का निशान इधर आ जाएगा। और उस पर यहाँ पर इस साइड जो नाइन आइटम लिखा है इधर आ जाएगा रेडी टू यूज़ या ज़ीरो डॉक्यूमेंट ऐसा लिख के आ जाए। तो इसको करते हैं क्रॉस। और आज का वीडियो तो यहीं समाप्त होता है print स्पूलर पे। अगर वीडियो समझ में आया तो बहुत बहुत धन्यवाद उसके लिए, और आप सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए चैनल को ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिले। प्रॉब्लम हो तो कमेंट कीजिए, कंटेक्ट कीजिए, कुछ भी करो यार, कंटेक्ट करो, हम आपके लिए रेडी हैं, मैं आपके लिए तैयार बैठा हूँ यहाँ पर आपकी प्रॉब्लम सुनने के लिए। हालांकि बशर्ते कभी-कभी कोई मीटिंग में होता हूँ या किसी रीज़न से बिज़ी होता हूँ तो मैं थोड़ा बहुत टाइम भी आपसे ले सकता हूँ कि एक दो घंटे बाद मैं कॉल करूँगा, कॉल रिप्लाई ज़रूर होगा, उसकी टेंशन आप बिल्कुल मत लीजिए। Very nice sir, thank you so much जी। यहाँ पर बहुत सारे अच्छे अच्छे कमेंट भाई लोगों ने किए हैं। मान गए गुरुजी, nice, thank you so much जी आपका इतना अच्छा कमेंट के लिए। ओके, जियो फोर जी से रिलेटेड भी काफ़ी सारे कमेंट हैं, सी पी सी टी प्रोग्राम, काफ़ी सारे रिलेटेड वीडियोस मैं यहाँ पर रेगुलर अपलोडेड करता रहता हूँ। Thanks for watching this video. मिलते रहेंगे इसी प्रकार के टेक न्यूज़ टेक वीडियोस के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।